नमस्कार अर्गा सब्डेट को स्वागत कुरुची माधुरी प्राथमें हेड्लाइन्स हेड्लाइन्स इस ब्रॉट यूपाई खिम जी जुएलाई हैंग्राफ्टिंग ब्लेसिंग्स सिंस 1936 खिम जी कोजंगरे डबल मडर कोजंग एक्स्प्रेस कलोनी रे दुई महिलांको विवस्च हत्या धार्वा अस्त्रारे हानी हत्या कले दुर्बुर्त कारण अस्पस डवभी जुक्त अगिराफ्ट उपकलरु उपांग्त तातिरो राज्योती सकल आठटा तिरिस सुधा भुमनेशोरे तेत्ति जस्मे के दुई डिकरी पारत चार्शक्रारे संत्रेस पार गरम गुळी-कुळी रे संत्तुली रहे चंती राज्यों पास नी भी सन ग्रिस्म प्रभाहा को दुरुष्टिय रखी बार जिल्लाकु औरेंजी वार्नी सिमली पालग्रे से कारिंक गुलीरे फरेस्टरन को अम्रित्यु घट्वना घट्वना स्तलकु गले जंकल मंत्री PCCF, CCFA, RCCCFA घट्वना स्तलकु जाईति पास दुचना सेपने 10 चलकु अट्टक रखीची पनिस दिनोक परे विश्व प्रसिथा रथ चात्र काली नवो जोबन दर्शन सकला आठरू न जाई पारमणी काट्टिकेट एबंग न टारू एगारटा पर्चनत साहन मेला दर्शन रथ अटना कुने पोलीस रा मग्रेल वर्त्मान असंतु नजर पकाईबा प्रधान मंतर इंडारें त्रमो दिंक का सहे दुई तमा मन की बात कर चुक दो ऐसे तो मन की बात हर महिने के आखिरी रविवार को होता है लेकिन इस बार एक सब्दा पहले ही हो रहा है आप सब जानते ही हैं अगले हपते मैं अमेरिका में रहूंगा और वहाँ बहुत सारी भागदोर भी रहेगी और इसलिए मैंने सोचा वहाँ जाने से पहले आप से बात करनो और इससे बढ़िया क्या होगा जनता जनारदन का आशिरवाद आपकी प्रेणा मेरी उर्जा भी बढ़ती रहेगी साथियों बहुत से लोग कहते हैं कि प्रधान मंत्री के तोर पर मैंने ये अच्छा काम किया वो बड़ा काम किया मन की बात के कितने ही सोता अपनी चिठियों में बहुत सारी प्रसंसा करते हैं कोई कहता है ये किया, कोई कहता है वो किया, ये अच्छा किया, ये जाजा अच्छा किया, ये बढ़िया किया, लेकिन मैं जब भारत के सामान्य मानवी के प्रयास, उनकी महनत, उनकी इच्छासक्ति को देखता हूँ, तो खूद अपने आप अभिभूत हो जाता हूँ, बड़े से बड़ा लक्ष हो, कठिन से कठिन चुनोती हो, भारत के लोगों का सामुहिक बल, सामुहिक शक्ती, हर चुनोती का हल निकाल देता है अभी हमने दो-तीन दिन पहले देखा, कि देश के पस्चिमी छोर पर कितना बड़ा साइक्लोन आया तेज चलने वानी हवाएं, तेज बारिश, साइक्लोन विपर जोई ने कठिना कुछ तहस नहस कर दिया लेकिन कच के लोगों ने जिस हिम्मत और तैयारी के साथ इतने खतरनाक साइक्लोन का मुकाबला किया वो भी उतना ही अभूतुर्व है दो दिन बाद ही कच के लोग अपना नया वर्ष, यानि असाड़ी बीच भी मनाने जा रहे हैं ये भी संयोग है कि अशाड़ी बीच कच में वर्षा की सरुवात का प्रतीक मना जाता है मैं इतने साल कच आता जाता रहा हूँ वहां के लोगों के सेवा करने का मुझे सवभागे भी मिला है और इसके लिए कच के लोगों का होसला और उनकी जिजी विशा के बारे में मैं अच्छी तरह जानता हूँ दो दसक पहले के विनासकारी भूकम के बाद जिस कच के बारे में कहां जाता था वो कभी उठ नहीं पाएगा अज बही जिला देश के तेजी से विक्सित होते जिलों में से एक है मुझे विश्वास है साइकलोन विपरजोय ने जो तबाही मचाई है उससे भी कचके लोग बहुत तेजी से उभर जाएंगे साथियों प्राकृतिक आपदाओं पर किसी का जोर नहीं होता लेकिन बीते वर्षों में भारत ने आपदा प्रभंधन की जो ताकत विक्सित की है वो आज एक उधान बन रही है प्राकृतिक आपदाओं से मुकाबला करने का एक बड़ा तरीका है प्रकृतिका सवरक्षन आजकल मौनसून के समय में तो इस दिशा में हमारी जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है इसलिए ही आदेश कैट रही जैसे अभियानों के जरिये सामोहिक प्रयास कर रहा है पिछले महिने मन की बात में ही हमने जल सवरक्षन से जूड़े स्टार्ट अपस की चर्चा की थी इस बार भी मुझे चिठी लिखकर कई ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जो पानी की एक एक मुंद बचाने के लिए जी जान से लगे है ऐसे ही एक साथी है यूपी के बांदा जिरे के तुलसिराम यादव जी तुलसिराम यादव जी लुकतरा ग्राम पंचायत के प्रधान है आप भी जानते हैं कि बांदा और बुंदेल खंड शेतर में पानी को लेकर कितनी कठिनाईया रही है इस चनोती से पार पाने के लिए तुलसिराम जी ने गाउं के लोगों को साथ लेकर इलाके में चालिस से ज़्यादा तालाब बनवाए हैं तुलसिराम जी ने अपनी मुहीम का आधार बनाया है खेत का पानी खेत में गाउं का पानी गाउं में आज उनकी महनत का ही नतीजा है कि उनके गाउं में भूजल स्तर सुधर रहा है ऐसे ही यूपी के हापूर जिले में लोगों ने मिल करके एक बिलुक्त नदी को पुनर्जी भी किया है यहां काफी समय पहले नीम नाम की एक नदी हुआ करती थी समय के साथ वो लुप्त हो गई लेकिन स्थानियस मुर्तियां और जन कथाओं में उसे हमेशा याद किया जाता रहा आखिरकर लोगों ने अपनी इस प्राकृतिक धरोहर को फिर से सज्यू करने की ठानी लोगों के सामुहिक प्रयास से अमनीम नदी फिर से जिवन्त होने लगी है नदी के उद्गम स्थल को अमरुद सरोवर के तौर भी विक्सित किया जा रहा है साथियों ये नदी नहर सरोवर ये केवल जलसरोत ही नहीं होते हैं बलकि इन से जीवन के रंग और भावनाए भी जुड़ी होती हैं ऐसा ही एक द्रश्य भी कुछी दिन पहले महरास्ट में देखने को बिला ये इलाका जादातर सुखे की चपेट में रहता है पांच दसक के इंतजार के बाद यहां निलवंडे डेम की कैनाल का काम अब पुरा हो रहा है कुछ दिन पहले टेस्टिंग के दोरां कैनाल में पानी शुड़ा गया था इस दोरां जो तस्वीरें आई वो भाकई भावुक करने वाली थे गाउं के लोग ऐसे जुम रहे थे जैसे होली दिवाली का त्योहार हो साथियो जब प्रबंधन की बात हो रही है तो मैं आज च्छत्रपती सिवाजी महराज को भी याद करूँगा च्छत्रपती सिवाजी महराज की वीर्ता के साथ ही उनकी गवर्नेंस और उनके प्रबंध का उसल से भी बहुत कुछ सिखने को मिलता है विशेशकर जल प्रबंधन और नव सेना को लेकर च्छत्रपती सिवाजी महराज ने जो कार्य कीए वो आज भी भारतिय इतिहास का गवर बढ़ाते हैं उनके बनाए जल दूर्ग इतनी सताब्दियों बाद भी समंदर के बीच में आज भी शान से खड़े हैं इस महने की सुरुवात में ही च्छत्रपती सिवाजी महराज के राज्या विशेक के 350 वर्स पूरे हुए हैं इस आउसर को एक बड़े पर्व की रूप में मनाये जा रहा है इस दोरान महराज के राइगर केले में इस से जुड़े भव्य कारखमों का आयोजिन किया गया मुझे आध है कई वर्ष पहले 2014 में मुझे राइगर जाने उस पवित्र भूमी को नमन करने का सौभागे मिला था यह हम सब का कर्तव है कि उस आउसर पर हम छत्र पदेश सिवाज महाराज के प्रमंद कौशन को जाने उनसे सीखे इससे हमारे भीतर हमारी विरासत पर गर्व का बोध भी जगेगा और बविश के लिए कर्तवियों की प्रेणा भी मिलेगी मेरे प्यारे देश स्वाचियों आपने रामायन के उस नन्नी गिलहरी के बारे में जरूर सुना पोगा जो राम सेतु बनाने में मदद करने लिए आगे आई थी कहने का मतलब यह कि जब नियत साप हो प्रयासों में इमानदारी हो तो फिर कोई भी लक्ष कठिन नहीं रहता भारत भी आज इसी नेक नियत से एक बहुत बड़ी चुनावती का मुकाबला कर रहा है यह चुनावती है टीबी की जिसे छैरोग भी कहा जाता है भारत ने संकल्प किया है समय था जब टीबी का पता चलने के बाद परिवार के लोग ही दूर हो जाते थे लेकिन यह आज का समय है जब टीबी के मरीज को परिवार का सदसे बना कर उनकी मदद की जा रही है इस अक्षय रोग को जड़ से समाप्त करने के लिए निक्षय मित्रों ने मोर्चा सभाल लिया है देश में बहुत बड़ी संख्या में विभिन्द सामाजिक समस्ताई निक्षय मित्र बनी है गाउं देहात में पंचायतों में हजारों लोगों ने खुद आगया कर टीबी मरीजों को गोद लिया है कितने ही बच्चे हैं जो टीबी मरीजों की मदद के लिए आगया आए हैं ये जन भागीदारी ही इस अभियान की सबसे बड़ी ताकत है इसी भागीदारी की वज़े से आज देश में दस लाग से ज़्यादा टीबी मरीजों को गोड लिया जा चुका है और ये पुन्य का काम किया है करीब करीब 85,000 निक्षे मित्रों ने मज़े खुशी है कि देश के कई सरपंचों ने ग्राम प्रधानों ने भी ये बिड़ा उठा लिया है कि वो अपने गाउं में टीबी को समाप्त करके ही रहेंगे नाईनितार के एक गाउं के निक्षे मित्रों स्रिमां ग्ण्यान स्वी जी भी अपने ब्लोग में टीबी मरीजों को हर जरूरी सहायता उप्रब्त कराने में जुटे हैं भारत को टीबी मुक्त बनाने की मुहिम में हमारे बच्चे और युवासाधी भी पीछे नहीं है हिमाचल प्रदेश के उना की साथ साल की बेटी नलीनी सिंह का कमार देखिए बिटिया नलीनी अपनी पॉकेट मनी से टीबी मरीजों की मदद कर रही है आप जानते हैं कि बच्चों को गुल्लक से कितना प्यार होता है लेकिन MP के कटनी जिले की 13 साल की मिराक्षी और पच्चिम मंगाल के डायमन्ड हारबर के 11 साल के बश्वर मुखर जी दोनों ही कुछ अलगी बच्चे हैं इन दोनों बच्चों ने अपने गुल्लक के पैसे भी टीबी मुक्त भारत के अभ्यान में लगा दिये हैं ये सभी उधारण भावकता से भरे होने के साथ ही बहुत प्रेरग भी हैं कम उम्र में बड़ी सोच रखने वाले इन सभी बच्चों की मैं रदय से प्रसंसा करता हूँ मेरे प्यारे देश वासियों हम भारत मासियों का स्वभाव होता है कि हम हमेशा नए विचारों के स्वागत के लिए तयार रहते हैं हम अपनी चीजों से प्रेम करते हैं और नई चीजों को आत्मसाद भी करते हैं इसी का एक उधान है जपान की तकनीक मियावाकी अगर किसी जगह की मिटी उबजाव नहीं रही हो तो मियावाकी तकनीक उस खेत्र को फिर से हरा भरा करने का बहुत अच्छा तरीका होती है मियावाकी जंगल तेजी से फैलते हैं और दो तिन दसक में जैव विविद्रता का केंद्र बन जाते हैं अब इसका प्रसार बहुत तेजी से भारत के भी अलग-अलग हिस्सों में हो रहा है हमारे हाँ केरला के एक टीचर स्रिमार राफी रामनाज जी ने इस तकनीक से एक इलाके की तस्वीरी बदल दी दरसल रामनाज जी अपने स्टूनेंट्स को प्रकृती और परियावरन के बारे में घहराई से समझाना चाहते थे इसके लिए उन्होंने एक हर्बल गार्डन ही बना डाला उनका एक गार्डन अब एक बायो डारोसिटी जोन बन चुका है उनकी इस कामियावी ने उन्हें और भी प्रेणा दी इसके बाद राफी जी ने मियावा की तकनीक से एक मिनी फोरेस्ट यानि छोटा जंगल और इसे नाम दिया विद्यावनम अब इतना खुबसरत नाम तो एक सिख्षक ही रख सकता है विद्यावनम रामनाजी के इस विद्यावनम में छोटी सी जगह में 115 वेराइटी के 450 से अधीक पैड लगाए गए उनके स्टूडन्स भी इनके रख रखाव में उनका हाथ बटाते हैं इस खुबसरत जगह को देखने के लिए आसपास के स्कूली बच्चे आमनागरीक काफी भीडू मरती हैं मियावा की जंगलों को किसी भी जगह यहां तक की शहरों में भी आसानी से उगाया जा सकता है कुछ समय पहले ही मैंने गुजरात में केवडिया एकता नगर में मियावा की फोरेश का उदगाटन किया था कच में भी 2001 के भूकम्त में मारे गए लोगों की याद में मियावा की पद्धती से स्मृतिवन बनाया गया है कच्च जैसी जगह पर इसका सफ़र होना ये बताता है कि मुश्किल से मुश्किल प्राक्रूतिक परिवेश में भी ये तकनिक कितनी प्रभावी है इसी तरह अमबाजी और पावागड में भी मियावा की मैथर से पवधे लगाये गए है मुझे पता चला है कि लखनों के अलीगंज में भी एक मियावा की उद्ध्यान तयार किया जा रहा है पिछले चार साल में मुंबई और उसके हासपास के इलाकों में ऐसे साड़ से ज़्यादा जंगलों पर काम किया गया है अब तो ये टेकनिक पूरी दुनिया में पसंद की जा रही है सिंगापूर, पैरिस, आस्ट्रेलिया, मलेसिया जैसे कितने ही देशों में इसका बड़े पैमाने पर उप्योग हो रहा है मैं देशवास्यों से, खासकर शहरों में रहने वाले लोगों से आगर करूँगा कि वे मियावा की पद्दल्ती के बारे में जरूर जानने का प्रयास करें इसके जरिये आप अपनी धर्ती और प्रक्टिती को हरा, भरा और स्वच्छ बनाने में अमुल्ले योगदान दे सकते हैं मेरे प्यारे देश वास्यों, आजकल हमारे देश में जम्मु कश्मीर की खूप चर्चा होती है कभी बढ़ते परियटन के कारण, तो कभी G20 के शानदार आयोजनों के कारण कुछ समय पहले मैंने मन की बात में आपको बताया था कि कैसे कश्मीर के नादुरू देश के बहार भी पसंद किये जा रहे हैं अब जम्मु कश्मीर के बारा मुला जिले के लोगों ने एक कमाल कर दिखाया है बारा मुला में खेती बाड़ी तो काफी समय से होती है लेकिन यहां दूद की कमी रहती थी बारा मुला के लोगों ने इस चुनवती को एक आउसर के रुप में लिया यहां बड़ी संघ्या में लोगों ने डेरी का काम शुरू किया इस काम में सबसे आगे यहां की महिलाय आई जैसे कि एक बहन है इश्रत नभी इश्रत एक ग्रेजुएट है और इन्होंने मीर सिस्टर्स डेरी फार्म शुरू किया है उनके डेरी फार्म से हर दिन करीब 150 लीटर दूद की बिक्री हो रही है ऐसे ही सोपोर के एक साती है वसीम अनायत वसीम के पास दो दरजन से ज़्यादा पशु है और वो हर दिन 200 लीटर से ज़्यादा दूद बेचते हैं एक और युवा आबिध हुसेन भी डेरी का काम कर रहे हैं इनका काम भी खूब आगे बढ़ रहा है ऐसे लोगों की महनत की वज़े से ही आज बारा मुला में हर रोज साड़े पांच लाख लीटर दूद उत्पादन हो रहा है पूरा बारा मुला एक नई स्वेत करांती की पहचान बन रहा है पिछले ढाई तीन वर्सों में यहां पांच सो से ज़्यादा डेरी इंडिस्ट लगी है बारा मुला की डेरी इंडिस्ट्री इस बात की गवा है कि हमारे देश का हर हिस्सा कितनी संभावनाओं से भरा हुआ है किसी छेत्र के लोगों की सामुहिक इच्छा सकती कोई भी लक्ष प्राप्त करके दिखा सकती है मेरे प्यारे देश वांचियों इसी महने खेल जगत से भारत के लिए कई बड़ी खुश खबरी आई है भारत की टीम ने पहली बार विमेंस जूनियर एशिया कब जीत कर तिरंगे की शान बढ़ाई है इसी महने हमारी मेंस होकी टीम ने भी जूनियर एशिया कब जीता है इसके साथ ही हम इस टूर्णामेंट के इतिहास में सबसे अधीक जीत दर्जे करना वाले टीम भी बन गए हैं जुनियर सुटिंग वालकप उसमें भी हमारी जुनियर टीम ने भी कमाल कर दिया भारतिय टीम ने इस टूर्णामेंट में पहला स्थान हासिल किया है इस टूर्णामेंट में कुल जितने गोल्ड मिडल्स थे उसमें से 20 परसंट अखेले भारत ने खाते माये हैं इसी जून में एशियन अंडर 20 अथलेटिक चेंपिनसिप भी हुई इसमें भारत पदक तारिका में 45 देशों में टॉप तीन में रहा साथियों पहले एक समय होता था जब हमें अंतराष्ट्री आवेजनों के बारे में पता तो चलता था लेकिन उद में अक्सर भारत का कहीं कोई नाम नहीं होता था गनाज मैं केवल पिछले कुछ सप्ता के सफलताओं का जिक्र कर रहा हूँ तो भी लिस्ट इतनी लंबी हो जाती है यही हमारे युवाओं की असली ताकत है ऐसे कितने ही खेल और प्रतियोगिता हैं जहां आज भारत पहली बार अपनी मौजूद्गी दर्ज करवा रहा है जैसे कि लौंज जंप में स्रीशंकर मूरली ने पैरिस डाइमन लीग जैसे प्रतिष्टित आयुजन में देश को ब्राउंद दिलाया है यह इस प्रतियोगिता में भारत का पहला मेडल है ऐसे ही एक सभलता हमारी अंडर सेविंटी वुमेन रेस्लिंग टीम ने करविस्थान में भी दर्ज की है मैं देश के इन सभी अतलेट्स उनके पैरेंट्स और कोचिश सब को उनके प्रयासों के लिए बहुत बदाई देता हूँ साथियों इंटरनेशनल आयूजनों में देश की सभलता के पीछे राष्ट्य स्तर पर हमारे खिलाडियों की कड़ी मैनत होती है अग देश के अलग लग राज्यों में एक नई उत्सा के साथ खेलों के आयोजन होते हैं इन से खुलाडियों को खेलने, जीतने और हार से सिखने का मौका मिलता है। जैसे अभी उत्तरपदेश में खेलो इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन हुआ। इसमें युवाओं में खुब उत्सा और जोस्त देखने को मिला। इन खेलों में हमारी युवाओं ने 11 रिकॉर्ड तोड़े हैं। इन खेलों में पंजाब उनिवर्सिटी, अमरित सर की गुरु नानक देव उनिवर्सिटी और कानाटका की जैन उनिवर्सिटी मेडल टैली में पहले स्तीन सानों पर रही हैं। साथियों ऐसे टुर्णामेंट्स का एक बड़ा पहलू यह भी हो में असम की कॉटन उनिवर्सिटी के अन्यतम राजकुमार ऐसे पहले दिव्यां खिलाडी बने जिनों ने इसमें हिस्सा लिया। बरकत्तुला उनिवर्सिटी की नीधी पवईया। घुटने में गंभीर चोट के बावजूद, शौटपूट में गोल्ड मेडल जीतने में काम्यार रही। सावित लिबाई फूले पूने उनिवर्सिटी के सुभम भंडारे को एंकल इंजरी के चलते पिछले साथ बंगलूरू में निराशा हाथ लगी थी। लेकिन इस बार वे स्टैपल चेस के गोल्ड मेडलिस्ट बने हैं। बर्दवान उनिवर्सिटी की सरस् एफ्लेट्स को टॉप्स किम से भी बहुत मदद मिल रही हैं। हमारे खिलाडी जीतना खिलेंगे उतना ही खिलेंगे। मेरे प्यारे देशवासियों 21 जुन भी अब आही गई हैं। इस बार भी विश्व के कोने कोने में लोग अंतर राष्टिय योग दिवस का उत्सुकत से इंतजार कर रहे हैं। इस वर्ष योग दिवस की थीम है योगा फर वसुध है कुटम कम। यानि एक विश्व एक परिवार के रूप में सब के कल्यान के लिए योग। यह योग की उस भावना को व्यक्त करता हैं जो सब को जोडने वाली और साथ लेकर चलने वाली हैं हर बार की तरह इस भार भी देश के कोने-कोने में योग से जुडे कारकम आयोजित किये जाएंगे। साथियों इस बार मुझे न्यूवर्क के सैयुक्त रास्ट मुक्षाले यूएन में होने वाले योग दिवस कारकम में शामिल होने का आउसर मिलेगा। मैं देख रहा कि सोशल मीडिया पर भी योग दिवस को लेकर गजब का उत्साह दिख रहा है साथियों मेरा आप सभी से आगर है कि आप योग को अपने जीवन में जरूर अपनाए इसे अपनी दिन चलिया का हिस्सा बनाए अगर अब भी आप योग से नहीं जुड़े हैं तो आने वाली 21 जून इस संकल्प के लिए बहुत बहतरीन मुका है योग में तो वैसे भी ज़्यादा ताम जाम की जरूरती नहीं होती है देखिए जब आप योग से जुड़ेंगे तो आपके जीवन में कितना बड़ा परिवर्तन आएगा मेरे प्यारे देश्वासियों पर्सों यानिविस जुन को अइतिहासिग रथ्यात्रा का दिन है रथ्यात्रा की पूरी दुनिया में एक विशिष्ट पहचान है देश के अलग लग राज्यों में बहुत दुमदाम से भगवान जगनात के रथ्यात्रा निकाली जाती है ओरिशा के पूरी में होने वाली रथ्यात्रा तो अपने आप में अध्भूत होती है जब मैं गुजरात में था तो मुझे अमदाबाद में होने वाली विशाल रथियात्रा में शामिल होने का आउसर मिलता था इन रथियात्राओं में जिस तरह देश भर के हर समाज हर वर्क के लोग उमरते हैं वो अपने आप में बहुत अनुकरणी है ये आस्ता के साथ ही एक भारत थ्रेष्ट भारत का भी प्रतिविम होती है इस पावन पुनित अउसर पर आप सभी को मेरी वर से बहुत बहुत शुब कामना है मेरी कामना है भगवान जगनात सभी देश वास्यों को अच्छे स्वास्त और सुक्ष समरुद्धी का आशिर्वात प्रधान करे साथियों भारतिय परंपरा और संस्कृति से जुड़े उत्सव की चर्चा करते हुए मैं देश के राजभवनों में हुए दिल्चस्प आयोजनों का भी जरूर उल्लेक करूंगा अब देश में राजभवनों की पहचान सामाजी और विकास कारियों से होने लगी है आज हमारे राजभवन टीबी मुक्त भारत अभ्यान के प्राकृतिक खेती से जुड़े अभ्यान के भजवाहक बन रहे हैं बीते समय में गुजरात हो, गोवा हो, तिलंगना हो, महराष्ट हो, सिक्किम हो इनके स्थापना दिवस को अलग-अलग राजभवनों ने जिस उत्सा के साथ सेलिबरेट किया वो अपने आप में एक मिशाल है, ये एक बहतरीन पहल है, जो एक भारत, स्वेश्ट भारत की भावना को ससक्त बनाती है साथियों, भारत लोगतंतर की जननी है, मजरब डेमोक्रेसी है, हम अपने लोगतंतरिक आदर्शों को सर्वोपरी मानते हैं, अपने संविधान को सर्वोपरी मानते हैं इसलिए हम 25 जुन को भी कभी भूला नहीं सकते, यव वही दिन है, जब हमारे देश पर एमर्जंसी थोपी गई थी ये भारत के इत्यास का काला दौर था, लाखों लोगों ने एमर्जंसी का पूरी ताकत से विरोध किया था लोग तंत्र के समर्थकों पर उस दौरान इतना अत्याचार किया गया, इतनी यातनाएं दी गई कि आज भी मन से हर उड़ता है, इन अत्याचारों पर पुलीस और प्रशासंद वाला दी गई सजाओं पर बहुत सी पुस्तके लिखी गई है मुझे भी संगर्स में गुजरात नाम से किताब लिखने का उस समय मोका मिला था कुछ दिनों पहले ही एमर्जन्सी पर लिखी एक और किताब मेरे सामने आई है जिसका सिर्शक है टॉर्चर और पॉलिटिकल प्रिजिनर्स इन इंडिया एमर्जन्सी के दोरां छपी इस पुस्तक में वर्णन किया गया है कि कैसे उस समय के सरकार लोग तंत्र के रखवालों से कुरूरतम ब्यहवार कर रही थी इस किताब में धेर सारी केस्टडीज है बहुत सारी चित्र है मैं चाहूंगा कि आज जब हम आज़ादी का अमरित महुत्सों मना रहे हैं तो देश की आज़ादी को खत्रे में डालने वाले ऐसे अपराधों का भी जरूर अवलोकन करे इससे आज की युवापीधी को लोक कंत्र के माइने और उसकी एहमियत समझने में और ज़्यादा आसानी होगी मेरे पैरे देशवासियों मन की बात रंग बिरंगे मोतियों से सजी एक सुन्दर माला है जिसका हर मोती अपने आप में अनूठा और अन्मोल है इस कारकम का हर एपिसोड बहुती जीवन्त होता है हमें सामुहिक्ता की भावना के साथ साथ समाज के प्रती करते विभाव और सेवा भाव से भरता है यहां उन विशों पर खुल कर चर्चा होती है जिनके बारे में हमें आम तोर पर कम ही पढ़ने सुनने को मिलता है हम अकसर देखते हैं कि मन की बात में किसी विशे का जिक्र होने के बाद कैसे अनेक्यों देश वाशों को नई प्रेड़ा मिली हाली है मैं मुझे देश की प्रसित्य भारतिय सास्त्रिय नुत्यांगना आनंदा शंकर जैन का एक पत्र मिला अपने पत्र में उन्होंने मन की बात के उस एपिशोर के बारे में लिखा है जिसमें हमने स्टोरी टेलिंग के बारे में चर्चा की थी उस कारकम में हमने इस फिल्ट से जुड़े लोगों की प्रतिभा को अकरनालिश किया था मन की बात के उस कारकम से प्रेडित होकर आनंदा संकर जैन्त ने कुट्टी कहानी तयार की है यह बच्चों के लिए अलग लग भाशाओं की कहानियों का एक बहतरिंच संग्रव है यह प्रयास इसलिए भी बहुत अच्छा है प्रगी इससे हमारे बच्चों का अपनी संस्कृति से लगाव और गहरा होता है उन्होंने इन कहानियों के कुछ इंट्रेस्टिंग वीडियो अपने यूटूब चैनल पर भी अप्लोड किये है मैंने आनंदा संकर जैन्त के इस प्रयास की विशेश तोर पर इसलिए चर्चा की क्योंकि ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा कि कैसे देश वास्यों के अच्छे काम दूसरों को भी प्रेरित कर रहे हैं इससे सिक्कर वे भी अपने हुनर से देश और समाज के लिए कुछ बहतर करने की कोशिश करते हैं यही तो हम भारत वास्यों का वो कलेक्टिव पावर है जो देश की प्रक्रिती में नई शक्ति भर रही है मेरे प्यारे देश वास्यों इस बार मन की बात में मेरे साथ इतना ही अगली बार नए विश्यों के साथ अब से फिर मुलाकात होगी बारिश का समय है इसलिए अपने स्वास्त का खूब ध्यान रखे संतुलित खाईए और स्वस्त रहिए हाँ योगा जुरूर कीजिए अब कई स्कुलों में गर्मी की छुटियां भी खत्म होने को है मैं बच्चों से भी कहूँगा कि होमवर्क लास दिन के लिए पैंडिंग ना रखे काम खत्म करिए और निश्चिंत रहिए बहुत बहुत धन्वाद उतला 2 तम है काजबा मैं इतला सहे 2 तम आ बचत्म कहूँचिंत प्रतेक्दिन जोगो करन्तु जोगो को प्राधान्य दियंतु यहाँ सहीता होमार करन्तु जहेतु पिला मनां करा स्कूल छुटी सेसा पाकु जाऊची तो नीज़नीजरा कामभा सेसा करा एबां सुस्था रुआपली मध्या कईचंदी प्रधान मत्री समय सरीशी बुलेट झाल